हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी कॉमिक वर्ल्ड में, जहां पर मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ लुक केज यानी कि पावर मैन का ओरिजिन। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, ताकि आप नए नए कंटेंट देख सके और साथ ही साथ इस वीडियो पर अपनी कमेंट दे ताकि मैं अपने चैनल को और अपने काम को इम्प्रूव कर सकूं। और अगर आपके पास इस वीडियो के अलावा कोई और जानकारी है तो भी मुझे ज़रूर कमेंट करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लुक केज, जिसका असली नाम था कार्ल लुकास, जो कि पैदा हुआ न्यूयॉर्क सिटी के हार्लेम में, और उसने अपनी जवानी राइवल नाम के गैंग के साथ बिताई और साथ ही साथ अपने दोस्त विलिस स्ट्राइकर के साथ। और उसका सपना ये था कि वो एक बहुत बड़ा रॉकेटियर बने न्यूयॉर्क का, लेकिन उसे ये रियलाइज हुआ कि इस काम की वजह से उसके फैमिली वाले उससे बहुत नाराज है और तब उसने एक कानूनी एम्प्लॉयमेंट की नौकरी पकड़ ली। और इसी दौरान स्ट्राइकर, जो कि उसका दोस्त था, वो क्राइम के बहुत सारे रैंक्स अचीव कर चुका था, लेकिन वो दोनों अभी भी दोस्त थे। और स्ट्राइकर का ये आगे बढ़ना मैगी नाम के एक क्राइम सिंडिकेट को अच्छा नहीं लगा और इस वजह से उसने उसे बहुत मारा, लेकिन लुकास के बीच में आने की वजह से वो बच गया। तभी स्ट्राइकर की गर्लफ्रेंड उसे छोड़कर चली गई और इस वजह से उसने ये गुस्सा लुकास पर निकाला और लुकास के डिपार्टमेंट में उसने हीरोइन डाल दी और पुलिस को टिप दे दी और इसी की वजह से कार्ल लुकास चला गया जेल में। और इस वजह से लुकास बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गया स्ट्राइकर पर और इसी वजह से उसने बहुत बार जेल तोड़कर भागने की कोशिश की, लेकिन इस वजह से उसे सीगेट प्रिजन में रखा गया जो कि कोस्ट ऑफ जॉर्जिया में था। और इसी बीच वो एक बहुत ही फेवरेट टारगेट बन गया अल्बर्ट बिली बॉब रैखम का, जो कि वहाँ का ऑफिसर था। और इसी बीच नोआ बर्स्टीन को मिला अपना एक वॉलंटियर यानी कि कार्ल लुकास अपने सेल्यूलर रिजनरेशन एक्सपेरिमेंट के लिए, जो कि सुपर सोल्जर सीरम का ही एक अलग वेरिएंट था। और ऐसा करने के लिए बर्स्टीन ने लुकास को एक electric field conducted organic chemical compound में इमर्स करके रखा था, लेकिन रैखम ने उसे मारने के लिए एक्सपेरिमेंट के कंट्रोल्स में थोड़ी छेड़छाड़ कर दी और उसे ऐसा लगा कि इस वजह से शायद लुकास मर जाए, लेकिन इसका असर उल्टा ही हुआ। उसने उसके इंटेंडेड लिमिट्स को एक्सेलरेट कर दिया और इसी के साथ उसके बॉडी में बहुत सारे बदलाव हो गए और इस वजह से उसे सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी मिली और वो अपनी न्यू पावर के साथ सीगेट से न्यूयॉर्क की तरफ भाग निकला। और न्यूयॉर्क वापस आने पर उसने एक नया नाम अपना लिया जो कि था लुक केज। उसने अपना करियर शुरू किया हीरो ऑफ हायर के अंडर और उसने अपना ऑफिस बना लिया टाइम स्क्वायर के जेम थिएटर के नीचे। ये तो हो गया उसका ओरिजिन। अब बात करते हैं उसके पावर्स की। Artificially enhanced physiology. Luke Cage के साथ जो अनचाहा एक्सपेरिमेंट हुआ था उसने उसे बहुत ही हाइटेंड फिजिकल एबिलिटीज दे दी थी और जिस वजह से वो एक पंच में किसी भी मेटल की चीज को तोड़ सकता था।
सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ, उस एक्सपेरिमेंट की वजह से उसे बहुत सारे सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ मिली थी, जिस वजह से वो स्ट्रेंथ में जेसिका जोन्स के बराबर हो चुका था। सुपर ह्यूमन ड्यूरेबिलिटी, उसकी स्किन अटूट होने के साथ साथ उसके पास एक अपना सुरक्षा कवच भी आ चुका था। सुपर ह्यूमन ड्यूरेबिलिटी की वजह से उसकी स्किन अनब्रेकेबल के साथ साथ अनबीटेबल भी हो चुकी थी। सुपर ह्यूमन स्टेमिना, जब केज सी गेट से भागा तब उसने सी गेट के प्रिजन से शोर तक का सफर सिर्फ तैरकर पार किया था और ये करना किसी भी आम आदमी के लिए आसान बात नहीं थी। इसी से पता चलता है कि उसके पास कितना ज्यादा सुपर ह्यूमन स्टेमिना आ चुका होगा। रीजनरेटिव हीलिंग फैक्टर, ये वही पैरामीटर है जो उस एक्सपेरिमेंट में पहले से ऐड किया गया था। ये सेल्यूलर रीजनरेशन का था, लेकिन लूक केज को उस एक्सपेरिमेंट के जरिए रीजनरेटिव हीलिंग फैक्टर मिल चुका था, जिस वजह से अगर उसका कोई लिम्ब टूट भी जाए तो भी वो रीजनरेट हो सकता था। पहली बात तो ये कि वो कभी टूटने से रहा, लेकिन अगर वो जुडास बुलेट से टूट भी गया तो भी उसके पास रीजनरेटिव हीलिंग फैक्टर था, इस वजह से उसे मारना लगभग नामुमकिन हो चुका था। एक्सपर्ट कॉम्बैटेंट, उसने अपना बचपन बिताया क्रिमिनल्स के साथ, इस वजह से उसे कॉम्बैट में कोई नहीं हरा सकता और साथ साथ पुलिस ट्रेनिंग की वजह से वो और भी मजबूत हो चुका था, तो वो एक एक्सपर्ट कॉम्बैटेंट बन चुका था। एक्सपर्ट इन्वेस्टिगेटर, कुछ अरसे तक वो एक पुलिस ऑफिसर रह चुका है, इस वजह से उसके पास एक्सपर्ट इन्वेस्टिगेटर की कुछ स्किल्स आ चुकी है और इस वजह से वो एक एक्सपर्ट इन्वेस्टिगेटर बन चुका है। तो इसी के साथ ये एपिसोड खत्म होता है। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके पास इस वीडियो के अलावा कोई और जानकारी हो या फिर मुझसे अहम पॉइंट मिस हो गया हो तो मुझे कमेंट करें, और अगर आपको लुक केज की कोई वीकनेस पता है तो भी मुझे कमेंट करें। तब तक के लिए thank you friends, enjoy the life, धन्यवाद और जय हिंद।